हेलो फ्रेंड आइम शेखूट एंड यूर वाचिंग क्लीन हार चैनल ये शोर सुन रहे हो आप ये है जंगल बबलर मेरे प्यारे दोस्त हैं हरी शंकर जोशी यूट्यूब पर इनका चैनल है इर्द गिर्द इर्द गिर्द चैनल जरूर वाच कीजिएगा बेहतरीन वीडियो आपको देखने मिलेंगी कुछ दिन पहले मैंने जंगल बाबलर की एक वीडियो आपसे शेयर की थी उस वीडियो के टाइटल पर जंगल बाबलर का एक नाम सेवन सिस्टर्स या साद भाई पक्षी मैंने लिखा था जोशी सर ने मुझ से ये सवाल किया कि ये नाम आप ही जाने क्या आपने ये क्यों लिखा है तो आईए जान लेते हैं जंगल बाबलर के बारे में जैसा के आपने देखा होगा जंगल बाबलर हमेशा ग्रूप्स में रहते हैं और बहुत ज़्यादा शोर मचाते हैं और ये जनरली साथ से लेकर दस के गुरूप में रहते हैं इसलिए अर्बन नॉर्धर्न एंडिया में इसे सेवन सिस्टर्स नाम दिया गया ठीक इसी तरह बंगाल में सिस्टर्स वर्ड निकाल दिया गया और इसे कर दिया गया साथ भाई यानि के सेवन ब्रदर्स तो इस तरह से इस बर्ड को सेवन सिस्टर्स भी कहते हैं और कहीं साथ भाई पक्षी भी पुकारा जाता है ये बर्ड शहरी इलाकों के करीब जंगल और खेतों में रहते हैं ये खीडे मकोडे खाते हैं और अनाज भी खाते हैं जंगल बाबलर के बारे में कहा जाता है कि ये साल भर परजनन करते हैं ये पेड पर घने पत्तों के बीच में अपना घौसला बनाते हैं और तीन से चार गहरे नीले रंग के अंडे देते हैं जनरली हम देखते हैं कि बर्ड बहुत शाय होते हैं और जैसे ही हम बर्ड के करीब जाते हैं तो ये उड़ जाते हैं लेकिन जंगल बाबलर बिलकुल शाय बर्ड नहीं है इनके हम बिलकुल करीब भी चले जाए तो ये डरते नहीं और जल्दी उड़ते नहीं है और आखिर में एक मज़ेदार किस्सा सुनाते हैं बच्पन में जब बच्चे रोते या सताते थे तब मेरी नानी कहा करती थी खामोश हो जाओ, सो जाओ, नहीं तो कॉल भालू पकड़ कर ले जाएगी तब नहीं पता था कि ये शोर मचाने वाली जंगल बाबलर इसी को कॉल भालू कहते हैं